नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की एक नई वीडियो में। उम्मीद है कि आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे। आज हम बात करने वाले हैं, एक comment आया था हमारे सब्सक्राइबर का, एडोब Photoshop 2022 में पेन टूल से जब हम किसी चीज़ को सिलेक्ट करते हैं या उसको कट करते हैं तो उसकी जगह ब्लैक फिल हो जाता है या फिर फिल नहीं हो पाता, या जो भी परेशानी पेन टूल से रिलेटेड आ रही उस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं, मतलब ठीक से काम नहीं कर रहा है पेन टूल, यही चीज़। तो बने रहिए आप हमारे साथ, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब शेयर कर लिया करो ताकि मुझे थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके। बाकी देखो, बहरहाल अभी आगे हम कोशिश करते हैं। इस फोटो का उपयोग करने वाला हूँ मैं इस टूल्स को समझने में। यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया है मैंने, तो फोटो आ चुकी है। अब ध्यान से सॉफ्टवेयर के मैकेनिज्म को समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे काम करेगा, मतलब क्या है ये, चाहता क्या है सॉफ्टवेयर, ये टूल, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो इधर पे पी का बटन क्लिक करेंगे तो पेन टूल आ जाएगा, ठीक है। इस पेन टूल में आएंगे, यहाँ पर और भी टूल्स है, देखेंगे जैसे यहाँ पर ये है और ये कर्व टूल भी है, मतलब बहुत सारे टूल हैं यहाँ पर अलग अलग, कैसे क्या है, प्लस माइनस दुनिया भर की चीज़ें दी हुई है। लेकिन बहरहाल उस चीज़ को हम नहीं समझेंगे, सिर्फ इस टूल के मैकेनिज्म समझते हैं, क्योंकि जनरली यही टूल ज़्यादा यूज़ होता है ऊपर वाला, और मेन टूल यही है इसका। इसको सबसे पहले मैं रिसेट कर लेता हूँ, रिसेट कर लेता हूँ। यहाँ से रिसेट टूल लिखा हुआ है, ध्यान से अगर समझेंगे तो आप कीबोर्ड की कौन सी बटन प्रेस कर रहा हूँ और माउस की कौन सी बटन प्रेस कर रहा हूँ, ये भी आपको स्क्रीन पर क्लियर कट टू कट नज़र आ रहा होगा। इसको मैं रिसेट कर लेता हूँ, ठीक है। और जो भी चीज़ें मैं समझाता हूँ आप लोगों को, उम्मीद कोशिश यही रहती है मेरी कि बेटर से बेटर चीज़ों को एक्सप्लेन कर पाऊँ। बहरहाल अभी यहाँ ध्यान से देखेंगे, सेटिंग का छोटा सा एक डायलॉग बॉक्स है, ध्यान से समझेंगे, और इस डायलॉग बॉक्स में क्लिक करना है आपको। और यहाँ पर देखेंगे रबर बैंड का एक ऑप्शन है, इसमें क्लिक कर देना है, यहाँ से चेक करना है ऐसा आपको, ठीक है। और ये इधर पे देखेंगे सारी की सारी सेटिंग नोटिस करेंगे अगर आप लोग, तो कुछ इस तरीके से मैंने अपना पर्सनल सेटिंग रखा हुआ, ये रबर बैंड में आके इसको क्लिक कर देते हैं ताकि ये जो ये वजह क्या है, ये करता काम क्या है वो देख लेते हैं। इधर एक क्लिक किया, अब यहाँ से नज़र नहीं आ रहा मुझे ये कि आगे किधर मोड़ रहा है ये, तो इसीलिए मैं इसको अगर यहाँ क्लिक कर दूंगा तो मुझे पता चलने लग जाएगा कि ये किधर जा रहा है, इधर जा रहा है कि ऊपर जा रहा है, ठीक है। इसीलिए तो ये हुआ सबसे पहला पैटर्न। अब उसके बाद दूसरी चीज़ क्या है, पेन टूल को बस इतना ही सेट करना होता है। और यहाँ पर अगर नोटिस कर पा रहे होंगे अगर आप यहाँ पे, तो ये देखेंगे इसमें से किसी को सिलेक्ट करना नहीं है। और इधर पे अगर आप देखेंगे तो ये पैच में सिलेक्टेड होना चाहिए। अगर ये शेप में सिलेक्टेड होगा तो जैसे मैं यहाँ बच्चे का आ, थोड़ा सा बाल काटने की कोशिश करता हूँ, देखेंगे इधर से, ठीक है, एक दो तीन, देखेंगे ये कुछ इस तरीके से करेगा, ठीक है।
मतलब ऐसा कट गया, ठीक है, ऐसा कटिंग हो रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर पेन टूल की मदद से इसको पैच में क्लिक करूँगा, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर शेप की जगह पैच में क्लिक करूँगा, उसके बाद में अगर मैं कट करूँगा इधर पे फोटो को, तो देखेंगे आसानी से क्लिक हो जाएगा, ठीक है, ये क्लिक हो, हो गया और ये शेप भी नहीं बना। अब उसके अलावा आप अगर इधर से और कुछ फेदर वेदर डालना चाहते हैं तो यहाँ से सिलेक्शन कर सकते हैं इसमें, जैसे मैं दो का फेदर दे देता हूँ और ओके क्लिक कर देता हूँ, ये सिलेक्शन हो गया। अब इसको हम कॉपी पेस्ट यहीं से कर सकते हैं, तो इसका फेस अलग अलग निकल जाएगा, देखेंगे। तो अब उसके अलावा क्या है यहाँ पर समझ लेते हैं, और कुछ है और कुछ भी नहीं। ये जो चीज़ होती है यहाँ से अलग अलग कंडीशन के हिसाब से कैसे शेप बनाना है, क्या करना है, दुनिया भर की पचासों चीज़ें हैं समझने के लिए, लेकिन हमको वो नहीं समझना। हमको जो समझना है वो ये है कि ये काम कैसे करता है। ये सिंगल फोटो है। अब अगर मैं पेन टूल लेता हूँ, पेन टूल रिसेट रहेगा, ठीक है, ये रिसेट। अगर इसके अंदर देखेंगे तो कुछ भी नहीं है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल खाली बॉक्स है। इधर पैच में सिलेक्शन करना है और इधर पे सेटिंग में इधर पे रहने देना है। वापस इधर चेक कर लेंगे, इधर की सेटिंग सारी की सारी देख लेंगे, बिल्कुल इजी है। और वापस इधर रबर बैंड को ऑन कर लेंगे और ये ऑटो ऑटो एड में तो क्लिक ही है। अब उसके बाद में आप इसको चलाएंगे बिल्कुल आसानी से, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे आप चल, अ, मैं चला रहा हूँ वैसे आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कैसे काम करता है टूल, ठीक है। बहरहाल ये जो माउस है ठीक तरीके से काम नहीं कर पा रहा है मेरा अभी, क्योंकि हो सकता है डीपीआई का थोड़ा सा चेंजेस है इसमें, इसलिए। तो इस तरीके से क्लीन करेंगे और उसके बाद इधर पे आएंगे और इधर पे राइट क्लिक करके मैक्स सिलेक्शन का एक बटन मिलेगा इधर पे, इस पे क्लिक कर देंगे और दो का फेदर दे देंगे और ये ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। फिल हो जाने के बाद आप इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ से इसको करेंगे कॉपी और यहाँ से इसको करेंगे पेस्ट। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आई होगी, और नहीं समझ में आई है तो दोबारा से समझो, देखो, दोबारा कोशिश करो तो शायद से ये चीज़ बेहतर से बेहतर समझ में आएगी। उसके अलावा Photoshop CC के लेटेस्ट वर्जन में इस सॉफ्टवेयर में बहुत सारे और ऐसी चीज़ें हैं जिसको समझना बाकी है, सीखना बाकी है और तरीके हैं, बहुत हज़ारों तरीके हैं। लेकिन अगर आप लोग बेटर सपोर्ट दिखाएंगे तो हर उस चीज़ को एक्सप्लोर करेंगे हम लोग जिस चीज़ को अभी तक हमने नहीं देख पाए हैं और नहीं समझे हैं और उसका उपयोग कहाँ करना है। अगर आप लोग आ, सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो प्लीज़ सपोर्ट करें और सीख जाएंगे, और मैं भी आप लोगों को बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय भीम।